तो वो उगाएंगे तो खाना खाएंगे ही ना।
चीनी कौन चीनी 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 कहाँ से आती है? जब वो गन्ना पैदा करते हैं। जब किसान गाजर पैदा कर रहा है, किसान चीनी बना रहा है, किसान दूध बना रहा है, तो गाजर का हलवा उन्होंने खा लिया तो क्या दिक्कत होगी बताओ? वो कह रहे हैं गाजर का हलवा क्यों खा रहे हो? अरे भैया, जो बना रहा है वो ना खाए तो फिर कौन खाएगा फिर वो, है ना? वो खा भी रहे हैं और लोगों को खिला भी रहे।
नमस्कार, मैं स्मृति ठाकुर और आप सब देख रहे हैं HAPPINESS INDIA। लगातार किसान आंदोलन बढ़ता जा रहा है। पहले यहाँ दिल्ली में किसान आंदोलन किसान कर रहे थे, अलग अलग बॉर्डरों पर भी कर रहे थे। अब जयपुर में भी किसान किसान आंदोलन पर बैठ गए। इसी विषय पर हमारे साथ चर्चा करने के लिए मौजूद है कृष्ण सैनी जी। नमस्कार सर।
नमस्कार, जय हिंद, सभी को मेरा प्रणाम।
पहले तो किसानों ने दिल्ली में संसद लगाई, अब जयपुर में संसद लगा रहे हैं, तो इस पे चुनाव में क्या असर पड़ेगा?
देखिए, किसान आंदोलन काफ़ी लंबे समय से चलता आ रहा है, लगभग 9 से 10 महीने हो चुके हैं किसान आंदोलन को। और किसानों की मांग है कि जो नए कृषि कानून बनाए गए थे किसानों को सुधार, इनके हितों को सुधार करने के लिए, तो उसको वो कह रहे हैं कि ये ठीक नहीं है, इनको वापस लेके एक नए तरीके से नया गठन करके किसान संगठनों को इसमें शामिल करके फिर से किसान को जो बिल है वो लेके आए और किसान कृषि कानून जो नए बनाने हैं उन पर चर्चा करके फिर दोबारा बनाया जाए। जिसको लेके सरकार ने दो टूक कह दिया है कि भाई कृषि कानून जो बिल है वो वापस नहीं होंगे, जिसको लेकर लगातार पूरे देश के अंदर किसान आंदोलन कर रहे हैं। और मुख्य रूप से देखा जाए तो दिल्ली, पंजाब और हरियाणा, और हम बात करें यूपी की और राजस्थान का कुछ हिस्सा, तो यहाँ पे भी लगातार जो किसान है वो बहुत ज़्यादा आक्रामक है और बहुत ही काफ़ी लंबे समय से आंदोलन कर रहे हैं। आपने बताया कि भाई दिल्ली के अंदर संसद लगाई, बिल्कुल ठीक बात है। दिल्ली के अंदर उन्होंने एक संसद लगाई और संसद इस तरीके से माहौल क्रिएट किया कि लगे कि हाँ भाई किस प्रकार से बिल पास होने चाहिए और किस प्रकार से बिल आना चाहिए। वही
अगर सरकार इनकी बात नहीं मानती है तो इसमें जो बीजेपी की सरकार है वो आने वाले समय जब चुनाव होगा तो उसमें उनको क्या असर पड़ सकता है?
देखिए, मुझे तो लग रहा है कि खासा असर देखने को मिलेगा, क्योंकि जिस प्रकार से बीजेपी नेताओं का विरोध हो रहा है जगह जगह पर किसान आंदोलन को लेकर, किसान लगातार इनका बीजेपी नेताओं का विरोध कर रहे हैं। हरियाणा की बात करें, पंजाब की बात करें, यूपी की बात करें, पश्चिम यूपी में का खासकर बिल्कुल भी किसानों के द्वारा बीजेपी नेताओं को गांव में नहीं घुसने दिया जा रहा है। और हरियाणा में तो आपने देखा अभी लाठीचार्ज भी हुआ। जो सीएम सिटी है करनाल, वहाँ पे पहले सीएम का हेलीकॉप्टर नहीं उतरने दिया था किसानों ने। उसके बाद अभी जो सीएम के प्रोग्राम का घेराव किया, फिर लाठीचार्ज हुआ और बड़ा एक बवाल हुआ और एसडीएम को फिर उनको कार्रवाई करनी पड़ी। तो ये लगातार इस तरीके की गतिविधियाँ हो रही है। और अगर चुनाव के असर की बात करें तो आपको मैं बता दूं, पश्चिम बंगाल का जो चुनाव हुआ था तो किसानों ने जाके प्रचार प्रसार किया वहाँ पे और बीजेपी को वोट न देने की बात कही, तो जहाँ पे फिर बीजेपी हारी भी और लग रहा था माहौल जिस प्रकार ने बनाया हुआ था कि जीत जाएगी, पर वहाँ पे हार गई। और वैसा ही अब किसान कह रहे हैं कि यूपी और जो 5 राज्य के अब चुनाव होने वाले हैं, पंजाब, यूपी और जो अलग अलग क्षेत्रों में।
जैसे कि जिन राज्यों में अभी चुनाव होने वाले हैं, ख़ास तौर पर किसान हर राज्य से सबसे ऊपर माना जाता है, क्योंकि किसान से ही लोगों के पेट तक अनाज जाता है। अगर उन किसानों की बात नहीं सुनी जा रही है तो इस पे क्या वो जो आंदोलन कर रहे हैं और संसद में बैठ रहे हैं, जयपुर में संसद लगा रहे हैं, क्या ये लोगों के लिए सही है?
नहीं, देखिए, किसी के लिए भी ठीक नहीं है। वो किसान भी कह रहे हैं कि भाई हम नहीं चाहते कि हम अपना घर छोड़ के, अपनी खेती छोड़ के यहाँ बैठे रहें, और जनता भी नहीं चाहती, क्योंकि अगर बीच में देखा था कि जब किसानों ने अपना दूध ख़राब किया और भी फसलों को भी ख़राब करके ये जताना चाहा, रोज़ जताना चाहा, तो उससे आम लोगों को भी नुकसान हुआ, जनता को भी नुकसान हुआ और सरकारों को तो नुकसान हो ही रहा है। बीजेपी को अच्छा खासा नुकसान हो रहा है और अब आने वाले चुनाव में भी आप इसका असर देखने को मिल सकता है हमें। पंजाब में तो कोई भी राजनीतिक पंडित नहीं कह रहा है कि बीजेपी की किसी प्रकार से भी वहाँ पे सत्ता आ सकती है। तो और यूपी में तो अभी चुनाव है, यूपी के अंदर भी खासा असर देखने को मिल रहा है। उसके बावजूद भी पता नहीं क्यों सरकार अड़िग है कि इनकी बातें ना सुनी जाए। उनका कहना है कि ये बहुत अच्छे सुधार है। जब एक अधिकांश हिस्सा कह रहा है कि मुझे ये चीज़ नहीं चाहिए, तो बैठ के उसको समझौता करते हुए तो फिर से बैठ के डिस्कस करके नए तरीके से उसको कानून को लाना चाहिए। अभी मुजफ्फरनगर में महापंचायत हुई किसानों की, पूरे देश से लोग आए वहाँ पे और बहुत ही ज़्यादा तादाद में लोग थे, और वो यूपी में ही पड़ता है, है ना। और यूपी के अंदर चुनाव है, उस देख भी लिया उन्होंने, उस तभी थोड़ा ढील इसमें दी हुई है। तो किसान लगातार अग्रसर है, किसान कह रहा है, पर कुछ एक अधिकांश हिस्सा ऐसा है जो सोशल मीडिया पे और वो ऐसा माहौल क्रिएट कर रहा है, वो कह रहा है कि ये आतंकवादी है, ये खालिस्तानी है, ये देशद्रोही है, ये भाई इन्होंने तो ये।
पर किसानों के आड़ में कुछ लोग गलत भी कर रहे हैं, जैसे कि आप देखते हैं किसानों के आड़ में कई लोग उस तरह के उपवाद कर दे रहे हैं, जिससे किसानों को ही नुकसान हो रहा है।
बिल्कुल ठीक बात है कि किसान आंदोलन के उसमें घुस के कुछ लोग ऐसी एक्टिविटी कर देते हैं जो जिससे आंदोलन बदनाम होता है। देखिए, ये बहुत पुरानी प्रक्रिया है, किसी आंदोलन को तोड़ने की ये एक पुरानी प्रक्रिया है। जो भी अगर मान लो जो उस आंदोलन से जिसको नुकसान होने वाला होता है तो वो क्या करता है, आंदोलन को तोड़ने के लिए अलग अलग तरीके के हथकंडे अपनाता है। कुछ लोग मनाने की कोशिश करते हैं, कुछ उसको लालच दे के तोड़ने की कोशिश करते हैं। जब वो भी नहीं होता तब वहाँ पे कुछ ऐसे एंटी सोशल एलिमेंट को भेजा जाता है जो वहाँ जाके उत्पात मचाए और उस आंदोलन को गलत तरीके से पेश करके ऐसा दिखाया जाए कि ये चीज़ें, ये जो आंदोलन हो रहा है वो गलत है और वो जनता के हितैषी नहीं है। तो वही ऐसा कुछ किया गया था यहाँ पे। आपने लाल किले की हिंसा की बात करी या फिर बॉर्डर पे कुछ ऐसा प्रकरण हुआ जब दो गुट आमने सामने हो गए और पत्थरबाजी हुई, तो ये सारी चीज़ें लगातार उसके देखिए आप इस चीज़ को समझिए कि इतना सब होने के बाद भी अगर 10 महीने तक कोई आंदोलन टिका हुआ है, अभी तक के इतिहास में, भारत के इतिहास में कहा जाने वाला है कि ये सबसे लंबा आंदोलन है। तो ये बहुत बड़ी बात है। इस पर चर्चा ना होना और इसके ऊपर कोई वार्तालाप ना होना सरकार और आंदोलनकारियों के बीच में, ये एक मेरे हिसाब से निंदनीय है। लगातार अब कह रहे हैं कि कुछ लोग कहते हैं, मेरी बात एक बार सुनिएगा, कि किसान वहाँ पे बैठ के खाना खा रहे हैं, वो गाजर का हलवा खा रहे हैं या पकवान खा रहे हैं। तो मुझे एक बात बताओ आप, गाजर कौन उगाता है?
किसान ही उगाते हैं,
दूध कहाँ होता है? वो भी किसानों के वहाँ।
किसानों के।
तो ऐसे जो एंटी सोशल एलिमेंट है, ये लोग भी अब इनको समझना चाहिए कि ऐसी गलत अफवाहें फैला के कुछ नहीं होने वाला है। आप सही चीज़ों को बताओ। अगर किसान आंदोलन में कुछ गलत लोग हैं या गलत उनकी डिमांड है तो वो नहीं मानी जाएगी, और सही बात है तो वो मानी जाए। मेरे हिसाब से इनकी वार्ता होनी चाहिए सरकार के साथ। सरकार मोदी जी को कोई अपना जो भरोसेमंद है उनको अपॉइंट करे और इनसे बातचीत करके इसको ख़त्म करे। क्योंकि आप देखो चंडीगढ़ जाना है आपको तो वहाँ पे सड़क के ऊपर ये बैठे हुए हैं, चाह रहे थे ये रामलीला ग्राउंड में आ जाए, सरकार ने नहीं आने दिया। नुकसान उल्टा सरकार को ही हो गया जब उन्होंने इस तरीके का आंदोलन बना दिया कि वो रोड पे ही बैठ गए, तो जनता को नुकसान हो रहा है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया है कि भाई एक सड़क को तो कम से कम खाली कराया जाए, लोगों का आना जाना बने।
जैसे कि आपने देखा कि हमने किसान आंदोलन को लेकर आपसे सारी तमाम जानकारियाँ शेयर की और भी आगे की जानकारियों को जानने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें। हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।